2013 में सारुक खान की एक मूवी आये थी जिसका नाम था चैनली एक्सप्रेस जिसमें सारुक खान के पुजिर रोल पर तीपा का पादुकोंड को भी लिया गया था इस मूवी का बॉक्स ओफिस कलेक्षन था 432 करोड तो आप लोग समय जी गए होंगे कि इस मूवी को उस समय कितना ज़्यादा पसंद किया गया था ये मूवी सायद आपने भी देखी होगी इस वीडियो के माध्यम से आपको मैं चैनी एक्सप्रेस के सुटिंग टाइम दिखाने वाला हूँ वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो क्योंकि ऐसा वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ इस मुवी में सारुक खान का नाम राहूल है तो राहूल अपने दादाजी की अस्थियां को विसर्जित करने रामेस्वरम जा रहा था तो फिर वहीं उसे डियोन की बेटी से मुलाकात होती है तो मुवी का ये सीन गोवा के एक लोकल रेलवे स्टेशन पर किया गया था सूटिंग के दो दिन पहले ही इसका परमिसन ले लिया गया था इस सीन को सूट करने के लिए काफी ज़्यादा रिटेक लिया गया था एक रिटेक के 30 मिनट का समय लगता था तो गैज इसको लगभग 6 दिनों तक सूट किया गया था तो मुवी में जो ट्रेन दिखाया गया है वो एक रियाल ट्रेन के साथ सूटिंग किया गया था लेकिन कुछ ही जगहों पर सीजी आई का उप्योग भी किया गया है इस सीन में कुछ ऐसे सीन भी थे जिसे रियाल ट्रेन के साथ करना बहुत ज़्यादा मुश्किल था इसलिए मुवी के कुछ सीन को स्टूडियो के अंदर फिल्म आया गया था यह सुटिंग हुई थी मुंबई के स्टूडियो में इस सीन को सूट करने के लिए एक बड़ा सा सेट अप बनाया गया था और एक नकलीड ट्रेन के साथ इसको फिल्म आया गया था जिसको बाद में सीजी आईवा वी एफेक्स के मदद से इसको रियालिस्टिक बनाया गया था मैं आपको बता दू कि इसका जो एफेक्स है और रियड चिली के स्टूडियो से आया है मुवी का यह वाला सीन जब रहूल और मुयम्मा चन्नी एक्सप्रेस से आये थे तो वा वाला सीन है